हाई इस्टोंस आपन दीपक्त जोरी है, welcome to my channel focus classes, इस्टोंस आज के इस video lecture में हम लोग solve करेंगे exercise 8.4 से question number 5 का 9th part और इस question में हम लोगों के stignomatic identity को prove करना है, तो क्या दिया है हम लोगों को prove करने के लिए, हम लोगों को show करना है कि को साय के minus sign a, into साय के minus कौसे की value, 1 upon 10 a plus got a equal होती है, ठीक है, तो चले start करते हैं और इस stignomatic identity को prove करते हैं, अब इसको start करना है हम लोग identity की left hand side से, तो एक बार हम हम लोग लिख लेते हैं, left hand side में क्या दिया है हम लोगों को, so left hand side में हम लोगों को दिया है, को साय के minus sign a, और into में है, साय के minus cos a, अब further हम लोग इसको simplify करेंगे, तो simplify करने के लिए, क्या हम लोग कोई direct identity देख पा रहे हैं, जो लगा सक है, नहीं देख पा रहे हैं, जब को या identity लगती हुई ना देखें, तो क्या करने, sign और cos के terms में break करते हैं, ठीक है, तो कर देते हैं, को सैक a को हम लोग तब क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, one upon sign a, minus का sign a, फिर sign a है, इसको as it is, लिख दिया हम लोगों नहीं, आगे इन सैक a को हम लोग लिख सकते हैं, one upon cos a, minus का cos a है, इसको as it is, हम लोग लिख देते हैं, further इसको simplify करते हैं, अब देखो one upon sign a है न, तो one तो ऐसी रखिए, minus का sign a लगा दीजिए, और इसको simplify करने के लिए क्या करें, sign a का multiply करें, sign a के साथ में, तो यह हो जाएगा, sign a square a, और upon में, क्योंकि denominator यहां पर क्या है, sign a न, तो नीचे आएगा, sign a, bracket में है, put कर देते हैं, यहां भी इसको as ही simplify करते हैं, one है, रखा, minus का sign है, लगा दिया, और cos a का multiply, cos a में करेंगे, तो यह बन जाएगा, cos a, और यहां denominator गया है, cos a, तो नीचे आजाएगा, cos a, अब one minus sign a square है, गया होता है, यह होता है, cos a, तो one minus sin square a के place पर हम लोग रख सकते है, cos square a, upon में है, sin a, ठीक है, और यह bracket में है, दूसरे bracket में, one minus cos square a क्या होता है, यह होता है, sin square a, और upon में है, cos a, ठीक है, अब multiply में है, brackets open कर देते हैं, so cos square a upon sin a, और यह है, sin square a upon cos a, हम लोग देख रहे है, sin a, यहाँ नीचे है, और यहाँ पर sin square a है, ठीक है, तो यहाँ एक power से sign की, एक power cancel हो जाएगी, cos a से square वाली, एक power cancel हो जाएगी, ठीक है, तो क्या बच्छा, यहाँ से बसता है, तब sin a, और cos a, में हम लोग उने left hand side को simplify किया, और यहाँ से हम लोग उ है, one upon 10 a plus cot a, अब थोड़ा से difficult लग रहा है, sin a, cos a को change करना, किसके terms में, one upon 10 a plus cot a के terms में, ठीक है, तो हम लोग क्या करें, इसको यहाँ तक ही हम लोग simplify करें, और हम लोग आ जाते हैं, right hand side पर, right hand side में हम लोगों को क्या दिया है, right hand side में हम लोगों को दिया है, one upon 10 a plus cot a, अ तब इस side को हम लोग simplify करेंगे, और simplify करते हुए, अगर यही answer ले आते हैं, तब हम लोग कह सकते हैं, left hand side को simplify करके भी answer आ रहा है, right hand side को simplify करके भी answer आ रहा है, इसका मतलब left hand side और right hand side, दोनों ही sides कैसी है, equal है, ठीक है, तो चलिए इसको simplify करते हैं, अब आगे, one, ऐसे ही लिख हैं, caught A को लिख सकते हैं, हम लोग cos A upon sin A, further इसको simplify करते हैं, तो one अपनी जगह पर है, upon sin हम लोगो ने लगाया, और इस denominator part को हम लोग पहले simplify करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग देख रहें, इस denominator में, दो fractions हैं, क्या करना पड़ेगा simplify करने के लिए lcm लेना पड़ेगा तो दौनों का lcm कितना होगा sin a cos a छीक है lcm हम लोगों ने ले लिया अब देखो cos a यहां भी है cos a यहां भी है तो extra factor क्या है sin a तो sin a का multiply इसके numerator यानि की sin a के साथ में होगा तो यह क्या बन जाएगा sin a square a प्लस का sin यहां पर लगा देते है sin a यहां भी है sin a यहां भी extra factor क्या है cos a तो cos a का multiply इसके numerator यानि की cos a के साथ में होगा तो यह बन जाएगा cos a square a अब 1 upon sin a square a प्लस cos a square a यह क्या होता है 1 upon sin a cos a ठीक है अब upon का upon का जाता है उपर जाता है ठीक है तो sin a cos a क मल्डीप्लाई होगा किसके साथ में 1 के साथ में तब 1 के साथ में मल्डीप्लाई होगा तब यह sin a cos a बन जाएगा upon में 1 है तो upon में 1 का कोई मतलब नहीं है इसका मतलब हम लोगोंने कि left hand side और right hand side दोनों ही sides कैसी है equal है और यही हम लोगों को prove करना था ठीक है I hope students question आपको समझा गया होगा अगर ऐसा है तो please video को like करने channel को subscribe करने और बाकी की questions के लिए आप मेरी playlist में चले जाएए इस तरह की बहुत सारे questions मैंने already approach की है फिर से आता हो एक नए question एक नए concept के साथ में till then keep learning and thank you for watching this video